आज हम लोग ये समझेंगे कि Ek Roti Me Kitni Calorie होती है, एक कटोरी दाल में और एक कटोरी चावल में कितनी कैलोरी होती है, राइट। सो अगर सबसे पहले मैं रोटी की बात करता हूँ, अगर आप मीडियम साइज़ की रोटी होती है उसमें लगभग एक हंड्रेड कैलोरी के आसपास होता है। थोड़ी छोटी रोटी होगी तो उसमें सिक्सटी होगा और थोड़ी बड़ी अगर आप रोटी यूज करते हो तो उसमें उसकी कैलोरी थोड़ी सी बढ़ जाएगी, एक सौ बीस हो सकती है। कैलोरी रोटी के अंदर और बढ़ जाएगी अगर आप उसके ऊपर घी या बटर लगाते हो तो। ऐसी रोटी जिसमें घी और बटर लगी हुई है उसमें कैलोरी लगभग एक सौ तीस तक हो जाएगी। और ऐसी रोटी जो तंदूरी रोटी है और उस पर बटर लगा है तो उसकी कैलोरी हो सकता है एक रोटी में दो सौ हो जाए। अब अगर पूड़ी की बात करें, अगर इसको तल दिया जाए, राइट, पूड़ी में भी लगभग एक पूड़ी में एक सौ तीस या एक सौ चालीस कैलोरी होती है। और जो पराठा होता है, स्पेशली जो स्टफिंग वाला पराठा होता है, वो एक पराठा चाहे आलू की स्टफिंग हो या इसके अलावा गोभी की हो सकती है, दूसरी भी हो सकती है स्टफिंग, उसमें जो कैलोरी होती है एक पराठे में दो सौ प्लस रहती है। हमेशा इस बात को ध्यान रखें। तो ये हमने रोटी का देख लिया। अब अगर ऐसे ही चावल की बात करें तो एक कटोरी चावल में लगभग डेढ़ सौ कैलोरी आसपास होता है। लेकिन अगर वो बिरयानी आप खाते हो या फ्राइड राइस खाते हो, तला भुना है, उसमें या तो चावल के साथ आपने घी ज़्यादा डाल लिया है, बटर डाल लिया है, उस केसेस में फिर उसकी कैलोरी बढ़ जाएगी। तो एक जो चावल होता है, मतलब एक कटोरी होता है, उसमें लगभग आपको डेढ़ सौ कैलोरी के आसपास हो जाता है। और दाल की बात करें, जो एक कटोरी दाल है उसमें लगभग एक सौ बीस कैलोरी होती है। लेकिन अगर आप उसमें तड़का लगवाते हैं, मतलब कि उसमें तेल जाएगा या उसमें घी जाएगा या उसमें बटर से तड़का लग सकता है, तो उसकी कैलोरी बढ़ जाएगी, मतलब कि आप डेढ़ सौ कैलोरी के आसपास हो जाएगा। और दाल चाहे किसी भी चीज़ की हो, तुअर की हो या चने की हो या मसूर की दाल हो, मिक्स दाल हो, लगभग सब में कैलोरी उतनी ही रहती है। तो जैसा कि जो मेन हमारा खाना है, हमने तीनों चीज़ों की कैलोरी देख ली, रोटी की देख ली, पूड़ी पराठे की देख ली, चावल की देख ली, फ्राइड वाले चावल की देख ली, दाल की देख ली, फ्राइड दाल की देख ली, राइट। तो ये इतनी सारी कैलोरी होती है। इसको आप जानिए, इसको कंट्रोल करिए, खाने में कैसे हमें अपने कंट्रोल रखना है। कैलोरी जो नॉर्मल डिमांड होती है दो हज़ार के आसपास होती है, महिलाओं में थोड़ी सी कम अठारह सौ। और ऐसे लोग जो बिल्कुल ही काम नहीं करते, दिन भर लेटे रहते, हो सकता है कि उनमें सोलह सौ ही होती हो। और ये हमने बता दिया है कि एक पराठे में कितनी होती है, तो इस हिसाब से अपने आप को आ, जो अपना आपकी कैलोरी है उसको आप मेंटेन करिए, फिट रखने की कोशिश करिए। ज़्यादा कैलोरी इनटेक सेहत के लिए ख़तरनाक होता है, राइट। स्पेशली मीठी चीज़ें और तेल वाली चीज़ें से बचें।